नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel crazy India पर आपका हार्दिक स्वागत है। आज मैं आपके लिए एक महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर आया हूं, आपको स्वस्थ व सुंदर बनाने के विषय में, आपके शरीर से सभी प्रकार के मस्सों को हटाने के विषय में। प्याज का यह छोटा सा उपाय आपके शरीर के सारे मस्से हटा सकता है। दोस्तों, मस्से अगर गर्दन के पीछे हों या कोई ऐसी जगह हो जहां पर सबकी नज़र नहीं जाती तो लोगों के लिए ये चिंता का विषय नहीं होता, लेकिन कई बार मस्से चेहरे के ऐसी जगह पर होते हैं जहां से वे दूसरों को आसानी से दिख जाते हैं। ये मस्से दिखने में अच्छे नहीं लगते, कई बार ये मस्से कैंसर का रूप भी धारण कर लेते हैं। तो ऐसी स्थिति में अच्छा है कि आप मस्सों को हटा दीजिए। दोस्तों, इस वीडियो में मस्से को हटाने के लिए हम प्याज का नुस्खा आपको बताएंगे। वो एक रामबाण इलाज है जो आप आसानी से घर में इस्तेमाल कर सकते हैं मस्से हटाने के लिए। तो आइए दोस्तों जानते हैं। कैंसर कारक भी होते हैं मस्से। अगर आपको जन्म के समय से ही कोई मसा है तो ये अहानिकारक है, लेकिन मस्से जन्म के बाद हुए हैं और बड़े होने पर हुए हैं तो समय बीतने के साथ ये कैंसर का रूप धारण कर सकते हैं। अगर ये मस्से किसी इंसान को 30 की उम्र के बाद होते हैं तो कैंसर होने का खतरा बहुत अधिक बढ़ जाता है। इन मस्सों में होता है कैंसर। इन स्थिति में अगर शरीर के किसी भी मस्से से खून निकले तो इसे बिल्कुल नज़रअंदाज न करें। मस्सों में होने वाली खुजली को भी हल्के में न लें। इस परिस्थिति में आप डॉक्टर को जरूर दिखाएं। क्यों होते हैं मस्से? पैदा होने के बाद होने वाले मस्सों का मुख्य कारण इन्फेक्शन है। इन मस्सों का कारण पेपिलोमा नामक वायरस होता है। त्वचा पर पेपिलोमा वायरस के कारण छोटे खुरदरे कठोर दाने उभर आते हैं, जिसे मसा कहते हैं। सामान्य तौर पर मसा काला और भूरे रंग के होते हैं, लेकिन कई बार ये त्वचा के रंग के भी होते हैं, जिस कारण लोगों को ये आसानी से दिखाई नहीं देते और इसी कारण लोग इनकी परवाह भी नहीं करते। मसे 8 से 12 प्रकार के होते हैं, जिन्हें आप मेडिकल ट्रीटमेंट या कुछ घरेलू उपचार करके हमेशा के लिए छुटकारा पा सकते हैं। दोस्तों, कुछ लोग क्या करते हैं कि मसों को हटाने के लिए उसे कटवा देते हैं या घर पर ही खुद से काट व फोड़ लेते हैं, लेकिन ऐसा कभी नहीं करना चाहिए। मसों को काटने और फोड़ने के कारण मसों के वायरस का शरीर के अन्य हिस्सों में जाने का खतरा होता है, जिससे और मसे हो जाते हैं। कई बार तो मस्से का वायरस एक आदमी से दूसरे आदमी की त्वचा पर भी चला जाता है। अब जानते हैं प्याज का रामबाण नुस्खा। दोस्तों, प्याज हर तरह से हमारे लिए फायदेमंद है। खाने से लेकर इसके रस को लगाने तक के फायदे हैं। मस्सों के लिए तो ये और भी रामबाण की तरह काम करता है।
मस्सों को हटाने के लिए लगातार 20 से 30 दिन तक प्याज के रस को मस्सों पर लगाएं। जब आप जब समय मिले तब प्याज को काटकर मस्सों पर रगड़ें। दिन में दो से तीन बार ऐसा करें। प्याज के रस से मस्सों पर का जो वायरस होता है वो मर जाता है और मस्से बिल्कुल जड़ से ख़त्म हो जाते हैं। तो दोस्तों, अगर आप भी मस्सों से परेशान हैं तो प्याज का इस्तेमाल करके आप मस्सों से छुटकारा पा सकते हैं। तो दोस्तों, यह थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे या इससे आपको कोई जानकारी प्राप्त हो तो प्लीज़ आप हमारी वीडियो को लाइक व शेयर करना ना भूलें। इसके साथ साथ आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि इस चैनल पर आपके लिए हम ज़बरदस्त टिप्स लेकर आते हैं जिससे कि आप अपने जीवन को सुखमय बना सकते हैं और सुखमय जीवन जी सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।